नमस्कार दोस्तों, सभी दर्शकों का हमारा YouTube channel Kumar repairing house में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सब सीखेंगे जियो फ़ोन पर charging problem रिपेयर करना। तो दोस्तों charging problem repair करना बहुत ही कठिन होता है, लेकिन दोस्तों जो तरीका आज हम बताएंगे इसके ज़रिए जो मैकेनिक नहीं होंगे वो आप आसानी पूर्वक से रिपेयर करना सीख जाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों जियो फ़ोन की charging problem को सही करने के लिए हमें मोबाइल फ़ोन सेट जो होता है दोस्तों उसे चेक करना पड़ता है। चलिए हम जो तरीका बताएंगे दोस्तों पूरे यूट्यूब पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये जो मॉडल है दोस्तों जियो फ़ोन का, ये 320B का मॉडल है, न्यू सेट है, ठीक है। तो चलिए आज हम न्यू सेट 320B का ये सेट को हम आज रिपेयर करना सीखेंगे। दोस्तों सबसे पहले इस तरह की फॉल्ट जो है दो charging problem जो आई है दोस्तों वो हम चेक करते हैं सबसे पहले, और आप सबको हम दिखाने की कोशिश करते हैं ये जो charging problem आई है किस तरह से देखने को हमें मिलता है और किस तरह से हमें चेक करना है। तो जैसे कि हम चार्जर से कनेक्ट करके रखे हैं, लेकिन कोई भी सप्लाई या कोई भी लाइट देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो अब चलिए हम इसको हम दोस्तों लाइव प्रूफ के साथ जो है दोस्तों हम डायग्राम के थ्रू भी समझाएंगे और इसे प्रैक्टिकली जो है दोस्तों हम इसे ठीक करके भी आप सबको दिखाएंगे। तो दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर वीडियो को क्लिक किए हैं दोस्तों तो बिल्कुल सीख कर ही जाइएगा दोस्तों। कि आज जो सेट हम लेकर के आए हैं जियो फ़ोन का 320 का, ये यूट्यूब पर बहुत ही कम वीडियो देखने को मिलेगा। अगर इस वीडियो को आप सब क्लिक किए हैं तो केवल लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों। मैं गारंटी लेता हूं कि इस तरह की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकेंगे अपने घर पर। तो सबसे पहले दोस्तों जब charging problem हमारी आती है तो क्या चेक करना है और किस तरह से इसको सही करना है, चलिए हम दिखाते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों सेट को हम खोल लेते हैं। अगर आपके पास खुली हुई नहीं है तो खोल लीजिएगा। और चलिए क्या चेक करना है और किस तरह से टेस्ट करना है दोस्तों सभी हम डिटेल्स में बात करेंगे। तो दोस्तों आप सभी से हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको ऐसे ही कंटेंट का वीडियो रोज़ देखने को मिल पाएगा। और दोस्तों आप, आप सब जो है दोस्तों आप सब बहुत ही सारा प्यार दिए हैं, जो कि पहले जो एक वीडियो हम लेकर के आए हैं बुक लॉक प्रॉब्लम, उस पर आप सबका बहुत ही प्यार मिला है दोस्तों। उसके ज़रिए हम फिर से हम दोबारा वीडियो लेकर के आए हैं। इस, इस पर भी हम अच्छी से अच्छी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करते हैं, जिसके ज़रिए आपको जो है दोस्तों अच्छी से अच्छी नॉलेज देने की कोशिश करेंगे।
तो जैसे कि दोस्तों सेट को हम खोल के रेडी कर चुके हैं। अब हमें क्या चेक करना है दोस्तों, हमारी charging सॉकेट को चेक करना है सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहले हम कैसे चेक करेंगे charging सॉकेट जो है हमारी सही है या नहीं। तो दोस्तों सबसे पहले कनेक्टर को हम यहाँ इस तरह से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। और मल्टीमीटर के द्वारा हम 200 की रेंज पर रखेंगे मल्टीमीटर को, और एक प्रोब को ग्राउंड कर देना है और दूसरे प्रोब से हमें यहाँ 5 वोल्ट की सप्लाई को चेक करना है। तो जब हमारी 5 वोल्ट की सप्लाई यहाँ बिल्कुल आ रही है, पहुँच रही है दोस्तों, तो हमें क्या चेक करना है। सबसे पहले यहाँ 5 वोल्ट अगर हमारी आ रही है तो बिल्कुल ये जैक जो है हमारी बिल्कुल सही है, ये जैक से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ हमें टेस्ट करना है, जैसे कि यहाँ बैटरी के कनेक्टर पर, तो यहाँ देख सकते हैं कोई भी सप्लाई हमें देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि यहाँ तक हमारी सप्लाई आउटपुट नहीं हो रही है। यहाँ से इनपुट हो रही है लेकिन charging आईसी से हमारी आउटपुट सप्लाई नहीं आ रही है। तो हमें कैसे सही करना है, सबसे पहले देखना है, यहाँ ग्राउंड करना है और यहाँ से टेस्ट करके देखना है। अगर सर्किट हमारी कटी होगी तो यहाँ भी चेक करना है, डायोड पर, डायोड पर भी हमारी 5 वोल्ट आ रही है। यहाँ रेजिस्टेंस पर भी चेक करना है तो रेजिस्टेंस पर भी हमारी चार पाँच वोल्ट आ रही है। और आईसी नंबर 6 नंबर आईसी पर हमें देखना है तो यहाँ भी 5 वोल्ट आ रही है। तो दोस्तों यहाँ जो आईसी होता है हमारी 6 लेग की, ये 6 लेग की आईसी का आउटपुट हमारी ये 7 नंबर पिन होता है। 7 नंबर पिन पर देख सकते हैं कभी-कभी हमारी 1 वोल्ट आ रही है, कभी-कभी जो दोस्तों 5 वोल्ट शो हो रही है। तो यहाँ से ही हमारी गड़बड़ी अधिकतर होती है ये आईसी से। अगर इस आईसी का कोई भी फॉल्ट आती है तो ही हमारी charging से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ जाती है सेट पर। तो हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ से एक जम्पर लगाना है और ये 7 नंबर पिन पर हमें जो है दोस्तों यहाँ एक, अ, जम्पर को लगा देना है। ये हमारी सेट जो है दोस्तों बिल्कुल charging से फॉल्ट जो है ये सॉल्व हो जाएगा। चलिए हम करके आप सबको दिखाते हैं। और यहाँ देख सकते हैं कोई भी सप्लाई अभी देखने को नहीं मिला है charging कनेक्टर पर। बैटरी कनेक्टर पर हमें 5 वोल्ट की सप्लाई मिलता है, जो कि देख सकते हैं कभी-कभी हमारी 0 वोल्ट आ रही है और कभी-कभी जो दोस्तों हमारी 5 वोल्ट, 3 वोल्ट, 2 वोल्ट आ रही है, यानी कि अप डाउन हो रही है। तो जैसे कि दोस्तों हम 5 वोल्ट को सप्लाई जो है हमारे जैक से निकल रही है, तो अब हमें कैसे चेक करना है। चलिए दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है दोस्तों यहीं पर है, जो आप अगर इस चीज़ को आप समझ जाएंगे तो दोस्तों 100% किसी भी जियो फ़ोन की charging को आप चुटकियों में रिपेयर करना सीख जाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले, सबसे पहला नंबर, तो पहली स्टेप में हमें सबसे पहले सॉकेट को चेक करना है। अगर सॉकेट से हमारे नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वायर से हमारी 5 वोल्ट की सप्लाई आ रही है, ठीक है, तो यानी कि सॉकेट को हमें कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है। अब सॉकेट से हमारे यहाँ 5 वोल्ट आ रही है, ठीक है, और यहाँ से एक छोटा सा एक बिंदा देखने को मिलेगा, ठीक है आपको, ठीक है, और यहाँ से एक जो है डायोड लगा हुआ रहता है इस तरह से, देखिएगा, ठीक है। हम डायग्राम जो है दोस्तों अच्छी तरह से हम बना नहीं पाएंगे, लेकिन आपको अच्छी तरह से हम समझा जरूर सकेंगे, ठीक है। तो यहाँ से एक डायोड होता है, ठीक है। यहाँ इस तरह से एक डायोड होता है, ठीक। और ये यहाँ से पाँच वोल्ट आती है और डायोड के इस सिरा में हमें पाँच वोल्ट देखने को मिलता है। और ये जो है दोस्तों ग्राउंड के साथ कनेक्ट होता है, ठीक है। और यहाँ से एक थोड़ा इस तरह से जाने के बाद दोस्तों यहाँ भी एक रेजिस्टेंस लगा हुआ रहता है, ठीक है, इस तरह से। और रेजिस्टेंस के इस सिरा पर जा कर के दोस्तों यहाँ छः पिन का एक charging आईसी होता है, ठीक है। तो यहाँ एक पहला, दूसरा, तीसरा और यहाँ एक, दो, तीन, यानी कि ये सिरा, ये सिरा और ये दोनों, ये सब ग्राउंड होता है, ठीक है। हम आप सबको जल्द अच्छी तरह से समझाने की कोशिश करते हैं, आप देख सकिएगा ये ग्राउंड है, ठीक है। और यहाँ से पहली जो सिरा आई है ये पाँच वोल्ट है, ठीक है। और यहाँ आउटपुट पर भी हमें पाँच वोल्ट की सप्लाई देखने को मिलता है। यानी कि दोस्तों ये जो डायग्राम हम बनाए हैं दोस्तों आप सबको हम दिखाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब चलिए हम चार्जर को फिर से हम दोबारा कनेक्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो चार्जर को हम कनेक्ट जो है कर चुके हैं, ठीक है। अब मल्टीमीटर के द्वारा आपको हम दिखाने की कोशिश करते हैं, जैसे कि यहाँ एक प्रोब हम ग्राउंड करेंगे, यानी कि यहाँ भी हम ग्राउंड कर सकते हैं, इस सॉकेट पर भी कर सकते हैं, ठीक है। हम तो यहाँ सॉकेट पर करते हैं। और ये पॉजिटिव जो है दोस्तों यहाँ से निकला है पहला नंबर पिन पर, यहाँ जो एक बिंदा दिख रहा है, यानी कि ये बिंदा तो यहाँ है, ठीक है। चलिए मल्टीमीटर को दिखाने की कोशिश करते हैं। ये बिंदा यहाँ है, ठीक है। यहाँ पाँच वोल्ट, हमें पाँच वोल्ट मिलना चाहिए, पाँच वोल्ट मिल चुका है, ठीक है। अब यहाँ से ये जो है दोस्तों काला जैसा ये डायोड है और डायोड के इस सिरा पर हमें पाँच वोल्ट देखने को मिला है। यहाँ भी पाँच वोल्ट आ रही है और इधर नेगेटिव है, देख सकते हैं नेगेटिव पर कोई भी सप्लाई नहीं है। डायोड का उल्टा सिरा पर हमें कोई वोल्ट नहीं मिल रहा है, ठीक है। और यहाँ से एक रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस को अगर ये रेजिस्टेंस ओपन हो जाए तो यहाँ पर भी हमें charging देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ भी हमारे यहाँ इस पिन पर हमें पाँच वोल्ट की सप्लाई मिल रहा है, ठीक है। यहाँ तक हमारी सप्लाई आ चुकी है। अब चलिए आउटपुट पर हम जाके चेक करके दिखाते हैं आपको। यहाँ यहाँ पाँच वोल्ट मिल चुका है। अब यहाँ हमें आउटपुट पर कोई भी सप्लाई नहीं, देख सकते हैं जीरो दशमलव फाइव वोल्ट, जीरो दशमलव टू वोल्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर भी हमें जीरो दशमलव सात वोल्ट देख सकते हैं, एक वोल्ट के करीब, यानी कि यहाँ से charging हमारी नहीं आ रही है, देख सकते हैं charging की charging पर कोई सप्लाई नहीं, ठीक है। अब चलिए हमें क्या करना है, जैसे कि यहाँ हमारी सप्लाई जो है दोस्तों अप डाउन हो रही है, कभी आ रही है कभी नहीं आ रही है, देख सकते हैं, ठीक है। दो वोल्ट, तीन वोल्ट, कभी एक वोल्ट है, दो वोल्ट आ रही है। अब हमें क्या चेक करना है दोस्तों, मोस्ट इम्पोर्टेंट। तो दोस्तों देख सकते हैं ये जो छः पिन का आप आईसी देख रहे हैं, ये charging आईसी है, ठीक है, ये charging आईसी है।
I see.
ये charging आईसी है, ठीक है। अब charging आईसी को हम रिप्लेस करते हैं फिर भी ये ठीक हो जाएगा, और इसको अगर हम शॉर्ट तरीका से बनाने की कोशिश करते हैं फिर भी ये बन जाएगा। तो चलिए आज हम शॉर्ट तरीका बताते हैं जिसके ज़रिए आपको आईसी को चेंज नहीं करना है, केवल दोस्तों एक जम्फर लगाना है और उससे हंड्रेड परसेंट जो दोस्तों हंड्रेड परसेंट फुल गारंटी लेते हैं बिना आईसी बदले, हंड्रेड परसेंट दोस्तों बिना आईसी चेंज किए हुए इस फ़ोन को charging आप बना सकते हैं। तो चलिए हम करके दिखाते हैं और सेम आपको भी इस तरह से फॉलो कर देना है। तो चलिए हम एक छोटा सा वायर लेते हैं, जम्फर वायर, और करके दिखाते हैं किससे किसको कनेक्ट करना है ताकि हमारी जो charging आईसी बिना चेंज किए हुए आईसी को आप charging problem को सॉर्ट आउट कर सकते हैं जियो फ़ोन की 320B मॉडल वाली। तो चलिए हम करके दिखाते हैं। तो चलिए हम एक छोटा सा जम्फर वायर ले चुके हैं। अब किस जगह से कनेक्ट करना है वायर वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम सोल्डिंग कर लेते हैं और आपको हम दिखाते हैं, ठीक है। दोस्तों हम जम्फर लगा चुके हैं। अब चलिए हम किस जगह से कहाँ से कनेक्ट किए हैं जम्फर वायर वो भी हम आप सबको दिखाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं यो ये हमारी charging आईसी है, ठीक है। ये समझ लेते हैं हम charging आईसी, ठीक है। तो यहाँ जो हमारी इनपुट आती है, इनपुट से ले करके एक वायर को हमें आउटपुट पर जोड़ देना है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, हम दिखा दिखा लेते हैं आप सबको, नहीं तो बोलिएगा दोस्तों कहाँ से कहाँ कनेक्ट किए हैं। यहाँ देख सकते हैं हमारे पाँच वोल्ट इनपुट हो रही है, ठीक है। यहाँ से भी ले सकते हैं, यहाँ से भी ले सकते हैं। और आउटपुट जो हमारी छः नंबर पिन से है, यहाँ हमें जम्फर कर देना है एक वायर। तो यहाँ हमें छः नंबर पिन पर हम एक वायर को जम्फर कर देते हैं, ठीक है। और ये हो चुका है, ठीक है। अब चलिए हम फिर से दोबारा आपको हम charging लगा करके आप सबको दिखाते हैं ये प्रॉब्लम जो है दोस्तों शॉर्ट हुआ है या नहीं। अगर शॉर्ट आउट नहीं हुआ है तो फिर से आप सबको हम दिखाएंगे कहाँ से फॉल्ट हो सकती है, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले आपको हम दिखाने की कोशिश करते हैं। अब charging को हम कनेक्ट करते हैं और आपको हम ऑन करके दिखाते हैं ये जो प्रॉब्लम हमारी charging से आई थी ये बिल्कुल सही हुआ है या नहीं। तो देख सकते हैं हमारी ऑन हो चुका है सेट। अब जैसे हम बैटरी को कनेक्ट करेंगे हमारी charging सिंबल भी आना चाहिए। देख सकते हैं ये charging सिंबल भी हमारी आ चुकी है। तो ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था आप सबके लिए। I hope दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को भी एक लाइक करके प्यारा सा कमेंट करके अपना सपोर्ट ज़रूर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you for watching video.